हलो एवरिबन तो चलिए आज हम पनीर जाल फ्रेजी की रेस्पी सेयर करेंगे आपके साथ यह सबजी 10 मिनट में बनकर रेडी हो जाती और बहुत ही टेस्टी बनती है तो हमारे चैनल फूड़ी फोश किचन में आपका स्वागत है चलिए इसे हम बनाना इस्टार्ट करते है तो पनीर जाल फ्रेजी बनाने के लिए हम एक पैन ले लेंगे उसमें 2 टेबल इस्पून ओयल डालेंगे ओयल हमारा गरम होगे अब इसमें हम हाप टेबल इस्पून जीरा आट करेंगे और हम इसमें रट चिली आट कर लेंगे और इसे हम हलका सा रोस्ट कर लेंगे ओयल म मिर्च अद्रक एट करेंगे अर से भी हलका सा रोस्ट कर लेंगे औरには इसमें सब्सक्राइब कर लेंगे तो हम ने यहां पर ठीकलर की सिम्ला मिर्च लिए ग्रीन यलो और एड़्ड सभी गर्रेंट को हम डालकर इसको को गैस की हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे जिससे हमारी सिम्ला मिर्च का क्रंच बना रहे तो हमारी सब्जियां रोस्ट हो चुकी है तो अब हम इसमें कासमीरी लाल मिर्च डालेंगे वन टेबल इस्पून इससे हमारी सब्जी में कलर बहुत अच्छा आता है और यह मिर्च जो है तीक ही नहीं होती बिल्कुल भी और हम असाली डालते समय गैस की फ्लेम को स्लो कर लेंगे जिससे हमारे मसाले जलेना हमने यहां पर वन टमेटू लिया है मेडियम साइज का और उसे बारिक कटकर लिया है और इसे भी हम रोस्ट करेंगे हलका और अब हम इसमें हल्दी डालेंगे 1 टेबल इस्पून धनिया पाउडर और इसे हम गैस की स्लो फ्लेम पर भून लेंगे और अब हम इसमें टू टेबल इस्पून टमाटो केचप आट करेंगे और वन टेबल इस्पून विनेगर इन सबी को हम अच्छे से मिला लेंगे mix कर लेंगे और इसमें हम बफर हम अपने टेष्ट के ऑlor अब हम इसे हलका सा पका लेंगे हम भूब घल कर इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डाल लेंगे झिससे इसके ale अच्छे से पग जाएए और अब मसाले पक गए है तो हम इसमें अब हम इसमें पनीर आट कर लेंगे हमने यहाँ पर 300 ग्राम पनीर लिया है और हम यहाँ पर पनीर को लंबे स्लाइस में कट कर लेंगे अब इसे हम हलके हाथों से आराम से मिक्स करेंगे जिससे पनीर के पीसे स्टूटे ना और अब हम में घरम मसाला एट कर लेंगे 1 टेबल इस्पूल कसूरी मिथी लेंगे यसमें करेंगे और इसे हम भैंट करेंगे और शीथरीसेकंड और dipping एब कह पपा लेंगे और यह ने का चंद आते हमारी पनीर याल फरिजी बनकर रेड़ी ऑग तो चलिए हम इसे स्थव कर लेंगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा.